हलो एवरी बड़ी हाव आर यू देखो बच्चो आज हम पढ़ेंगे सबजेक्ट इंग्लीज पेज नूमबर 58-59 तो देखो बच्चो ट्रेस्टी पेटन टू कॉम्पलेट दो कीज देखो यह की दी है राइट तो हम उसको ट्रेस करेंगे तो यह कॉम्पलेट की बन की यानि की चावी आपके गद पर है ना आप लॉक मारते हो ना तो उसकी चावी होती है ना वही बनेंगी हम ट्रेस करेंगे न तो देखो बच्चो हम फिंगर से पहले के स्मॉल के ट्रेस करेंगे ऐसे राइट अब देखो बच्चो यहां पर लिखा है तो हम यहां से उसक को डॉट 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 चॉइन करेंगे फिर ऐसे ऐसे राइट हो गई की देखो ऐसे यह डॉट डॉट आप चॉइन कर लो ऐसे देखो बच्चो और यह बन गई की ट्रेस दी ट्रेस एन राइट लेटर के स्मॉल के कौन सा के है स्मॉल है अब देखो बच्चो यहां पे बल लिखा है तो रेड लाइन से ब्लू लाइन हम स्टेंडिंग लाइन करेंगे ऐसे अब स्मॉल के में क्या करना है ब्लू से ब्लू में के बनाना है तो ब्लू से ब्लू लाइन के बीच से हम स्टार्ट करेंगे ऐसे तो ब्लू लाइन से ब्लू लाइन में ही के बनाना है आपको देखो स्टेंडिंग लाइन फिर ऐसे राइट देखो यह ब्लू से ब्लू में ही के बनाना है हम capital letter red से blue में बनाते थे अब यहाँ small letter देखो red line से blue line पहले standing line करनी है फिर यह blue से blue में ही बनाना है ऐसे तो यह बनता है small letter के देखो ऐसे देखो मैं बना रही हूँ आपको याद रखना है बच्चो capital और small k में राइट small k यह blue से blue में बनाना ऐसे देखो बच्चो आपको भी मेरे साथ लिखना है यह बनता है small letter के बनता है ना हो गया अप पेश नमर 59 listen and repeat the names of the pictures that begin with k देखो यह picture से वो k से start होता है तो k for key, k for king, k for kitchen, k for king अब देखो बच्चो match two of the same group same group पर हम match करेंगे तो देखो k for kangaroo, k for koila तो हम उसके साथ match करेंगे same group बोला है ना k for key और यह k for keys है ना वो बन चावी हो ज्यादा है लेकिन है तो same group फिर k for key, k for kitli राइट अब देखो बच्चो आपको not books में homework करना है small letter k देखो ऐसे rate line से blue line, standing line करनी है फिर blue से blue k बनाना है ऐसे राइट देखो आपको यह homework करना है ऐसे अब यहाँ पर आपको homework करना है दूसरा page नमबर 59 पेज नमबर 59 पर आपको यह वाला homework यहाँ पर करना है राइट समझ में आया बच्चो ओके बाइट अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में यहाँ अवीव लग्योग